बात के एक बात ये कि बिहार में अब काम काफी एडवांस्ट हो गया है नदी बाद में आती रहेगी फुल पहले से ही बन कर तयार है फिर आप कहते हो कि प्लैनिंग नहीं करते हमारे सरकारी अधिकारी ये प्लैनिंग तो देखो खेत है खेत के बीच से नदी या नाला तो नाला क्रॉस कैसे करेंगे फुल तो चाहिए ना तो नदी नाला पार करने के लिए फुल बना दिया जब कभी नदी का मूड किया यहां से गुजरने का तो उसको भी सहूलियत रहेगी ना नदी को कैसे पता चलेगा कि कहां से जाना है खेतों के बीच से तो पुल बना कि जानना कहा है पुल को पार करके, सडक तो है यह नहीं, तो सडक होगी तो गाड़ियां नहीं चलेंगी उस पर, इसलिए तो सडक नहीं बनाई, फ्लैनिंग देखिया आप बस, सडक होगी तो गाड़ियां चलेंगी, गाड़ियां चलेंगी तो पुल के ऊपर से जाएंगी, तो वजन पढ़ेगा ना पुल पर, समझे रहे हो ना, पुल गिर गया तो, फिर आप कहोगे कि बिहार में पुल गिरते जाते हैं, तो इसलिए इसको गिरने से एकदम सेफ बना गया है, पुल पर कोई वजन ही नहीं पढ़ सकता, सड़क ही नहीं है, ना इधर से आने वाली, ना उधर को जाने वाली, ना कोई आएगा, ना पुल पर चड़ेगा, ना उधर को जाएगा, पुल अपना मजबूती से खड़ा रहेगा, जब नदी को आना होगा, नीचे से आराम से निकल जाएगी, खड़क बना कर कोई जनता के पैसे के बरबादी थोड़ी करनी थी, लेकिन लोगों को चैन नहीं है, इतनी negativity फहला रखी है बिहार के पुलों को लेकर की सवाल खड़े कर दिये कि बीच खेतों में जहां किसी को कुछ पारी नहीं करना, वहाँ पुल का है बना दिया, तो बताईए, ग्रामीन कार्रे विभाग और कहां बनाएगा पुल, ग्रा उनको तो पुल बनाने को बोला, उन्होंने पुल बना दिया, पुल तो ठीकी बना दिया ना उन्होंने, जाच तो नदी वाले विभाग क्यों नहीं चाहिए, कि अभी तक पकड़ कर नदी को खीज कर क्यों नहीं लाएं आप खेतों में, पुल बनाने वालों ने पुल बन सेखलें कि तभी तो नदी नाले का फायधा होगा। ऐसे थोड़े कि सरकार ने फुल बना दिया और लोग साइठ से निकल के जा रहें। सड़क नहीं है तो पैदल ही निकलें। निकलें तो सही पुल के उपर से। पैसा वेस्ट हो जाएगा ना पबलिक का। इसलिए पब्लिक को ऊपर से निकालना भी तो अधिकारियों का काम है, पैसा पब्लिक काई तो है, नदी नहीं बह रही, तो ये थोड़ी है कि पैसे ही भाद ये, ये पुल नहीं गिरेगा, ये गैरंटी है, सो बात की एक बात. झाल मुझे भड़ी है, दो है झाल ये थोड़ी है, ये पाल ये जचे हैं, ये ये मुझे विखने पूल दिसना बात.